राधे Krishna, मेरा नाम है dr prateek chauhan। हम यहाँ पर आज डिस्कशन करने वाले हैं आज के करंट सिचुएशन की, यानी कि लोगों को बुखार भी चल रहा है, कोरोना वायरस का भी डर है और लोगों की प्लेटलेट्स भी डाउन है, जुकाम भी है, खांसी भी है, निमोनिया भी है, डेथ भी हो ही रही है। तो हम इसी के बारे में चर्चा करेंगे कि हम इसको घर पर कैसे इसका सॉल्यूशन कर सकते हैं और most easy and most safe way में हम कैसे अपने आप को ठीक कर सकते हैं। तो जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि इस समय करंट सिचुएशन ये है कि बुखार भी बहुत ज़्यादा चल रहा है, वो कोरोना वायरस का हो या ना हो, परंतु अगर किसी को हल्की सी छींक पे आती है तो भी उसको ये लगता है कि कहीं उसको वायरस की चपेट में वो ना आ गया हो, क्योंकि हम यहाँ दिन भर बैठ के ऐसे पेशेंट्स देखते हैं कि जिनको हल्की सी भी छींक आती है तुरंत वो दवाई लेने हमारे पास में आ जाते हैं, जो कि हमारे पुराने पेशेंट हैं। हम उनको समझा के वापस ये बोल के भेज देते हैं कि कोई इशू नहीं है, केवल जुकाम ही है, आप एक आराम से आप सो जाइए, ठंडा पानी मत पीजिए, कुछ प्रिकॉशंस आप लीजिए, आप ठीक हो जाएंगे। और उनमें से मान लीजिए अगर 100 पेशेंट इस तरह के तो 100 में से 70 पेशेंट ऑटोमेटिकली ठीक हो जाते हैं, जिनको कोई मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मैं इसी के बारे में चर्चा करूंगा। और सबसे पहली चीज़ तो यह है कि आप नेगेटिव वीडियोस को फॉरवर्ड करना छोड़ दीजिए, नेगेटिव वीडियोस को आप आ, देखना आप बंद कर दीजिए, क्योंकि नेगेटिव वीडियोस जब आप देखेंगे तो गलत इम्पैक्ट उसका पड़ता है। तो समाज के अंदर पॉजिटिविटी फैलाइए, हमेशा सभी को पॉजिटिव मैसेज देखिए, पॉजिटिव मैसेज आप दीजिए, क्योंकि जब पॉजिटिव मैसेज आप देंगे तो एक अच्छा एनवायरनमेंट बनेगा जिससे कि लोग पैनिक कम होंगे। अभी इतना ज़्यादा लोग इतने ज़्यादा पैनिक हैं कि हल्की सी भी छींक में डॉक्टर के पास में चले आते हैं। दूसरी चीज़, सबसे बड़ी गलत चीज़ ये हुई है कि हर एक व्हाट्सएप पर, हर एक किसी के व्हाट्सएप पर कोरोना में जो दवाई दी जा रही है उसका प्रेस्क्रिप्शन पहुंच गया है। हर किसी व्यक्ति ने अपने घर के अंदर वो दवाई दे के रख ली है। अब जब वो दवाई खाएगा, वो चाहे उसको कोरोना हो या ना हो, तो दवाई की पॉइजनिंग होएगी। अगर आप बिना बात के कोई भी मेडिसिन खाते हैं, antibiotic, paracetamol, multivitamin, anti allergic, तो आपको शरीर के अंदर पॉइजनिंग करेगा करेगा, भले ही चाहे आपको बना हो। एक परसेंट को हो तो लाभ करेगा, अगर नहीं है वो चीज़ें और आप खा रहे हो तो पॉइजन के अलावा शरीर के अंदर कुछ नहीं करेगा। तो जहाँ तक मैं समझता हूँ, समझ सकता हूँ कि इसलिए लोग ज़्यादा परेशान हैं। आज हम देखते हैं कि आजकल जो डेथ रेट है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है। उसका हम कुछ कारण को पहले समझ लेते हैं, फिर उसको हम कैसे डिक्रीज़ कर सकते हैं उसके बारे में फिर हम चर्चा करेंगे काफ़ी डिटेल में।
ठीक है, तो ये वीडियो आप अंत तक देखें और इस वीडियो को फॉरवर्ड करें ताकि लोग पॉजिटिव सोचें और ज़्यादा पैनिक ना हो और ईजी अपने घर में लोगों को ठीक कर सकें। क्योंकि यहाँ पर आज मैं एक फाइनल रिपोर्ट आप लोगों के सामने इतने दिनों के बाद में लेके आ रहा हूँ कोविड के लिए, जब हम यहाँ पर पेशेंट देख रहे हैं इस चीज़ के। तो सबसे पहली बात क्या है कि क्या करना है कि आप किसी भी प्रेस्क्रिप्शन की दवाई आप घर में ला के मत रखिए। अगर घर में ला के रखनी ही है तो एक डाइक्लोफेनिक यानी कि जो दर्द की दवाई काम आती है, एक पैरासीटामोल, आप ये घर में ला के रख लीजिए। ठीक है, अब हम चर्चा करते हैं कि जब आप जब आपको स्टार्टिंग में जब फीवर आए तो आपने क्या करना है, क्योंकि आजकल फीवर चल रहा है। तो पहली चीज़ तो ये कि फीवर में जहाँ पर दवाई काम करती है प्लस साथ में यहाँ पर डाइट भी काम करती है। हमने ये चीज़ देखी है कि जब तीन दिन पेशेंट को लगातार बुखार में हो गए हैं, वो चाहे ट्रीटमेंट किसी का भी ले रहा हो, वो चाहे एलोपैथी ले रहा हो, चाहे होम्योपैथी ले रहा हो या चाहे आयुर्वेदिक ले रहा हो, हम जो ट्रीटमेंट कर रहे हैं पेशेंट का उसमें हम होम्योपैथी, आयुर्वेदिक प्लस ज़रूरत पड़ने पर एलोपैथी भी दे रहे हैं उसमें, क्योंकि ये कंडीशन ऐसी है कि इसमें एक परसेंट भी रिस्क पेशेंट के साथ में नहीं लिया जा सकता है। तो अक्सर हमने ये देखा है कि जब हम बुखार, जैसे आप सभी लोगों के घर में इस समय बुखार चल रहा है, तो बुखार में सबसे पहले आपने क्या करना है, बुखार में सबसे पहले तो आपने आ, ये ये चूर्ण है, ये है महासुदर्शन चूर्ण। शायद आपको नाम नहीं दिख रहा होगा, कैमरा क्वालिटी शायद इतनी अच्छी नहीं है कि आप ऑटोमेटिकली जूम ये कर सके। तो ये महासुदर्शन चूर्ण आपने घर में ला कर रख लेनी है, ठीक है। और ये एक चूर्ण केवल तीन बंदों के लिए काफ़ी है, तीन लोगों के लिए काफ़ी है। तो आप ये चूर्ण ला कर रखिए, बहुत सेफ है। और मैं इसको पिछले छः साल से अपने क्लिनिक के में यूज़ कर रहा हूँ और मुझे काफ़ी अच्छे रिजल्ट इसके मिले हैं, हमेशा मिलते ही हैं। तो जब भी आपके किसी भी किसी को भी बुखार है तो सबसे पहले आप ये काम कीजिए कि ये चूर्ण आप उसको देना स्टार्ट कर दीजिए। आधी चम्मच सुबह, आधी चम्मच दोपहर, आधी चम्मच शाम और आधी चम्मच रात को, ये चार टाइम आप इस चूर्ण को लीजिए। अगर ज़रूरत है और वाकई में ज़रूरत है कि बुखार बहुत तेज़ नहीं उतर रहा है तो इस चूर्ण से बुखार उतर जाता है। ये जो चूर्ण है ये बहुत ही कमाल की चूर्ण है, इस चूर्ण से बुखार उतर जाता है। फिर भी अगर बुखार नहीं उतर रहा है तो पैरासीटामोल 350 एम जी या हसद 500 एम जी इतना आप लीजिए, उसको ऊपर आप मत जाइए, इतना आप लीजिए ज़रूरत पड़ने पर, ठीक है। एक लीवर का कोई भी टॉनिक, आयुर्वेदिक हो, होम्योपैथी हो, साथ में आप लगा लीजिए। तो शुरू के शुरू के सात दिन आपने ये काम करना है अगर आपको फीवर आ रहा है तो। सबसे पहला आप महासुदर्शन चूर्ण आप लीजिए, पैरासीटामोल आप लीजिए अगर ज़रूरत पड़ रही है तो, प्लस साथ में कोई भी लीवर का टॉनिक आप ले लीजिए, इससे से आपका बुखार उतर जाएगा। अभी देखिए हमने जांच नहीं कराई है, अभी हमें पता नहीं कि कोरोना पॉजिटिव है कि नहीं है। अगर तीन दिन तक बुखार नहीं उतरता है हमारे पेशेंट का तो हमने क्या करना है कि फिर हमने जांच करवा लेनी है। जांच में हम कराते हैं इन्वेस्टिगेशन, सीबीसी करा लेते हैं और सीआरपी करा लेते हैं। सीआरपी अगर हल्का सा बढ़ा हुआ तो कोरोना के सिम्टम्स उसके अंदर हो सकते हैं, खांसी है तो कोरोना के सिम्टम्स हो सकते हैं।
परंतु उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोरोना वायरस अगर 100 पेशेंट को हुआ है तो 100 में से केवल 15% के लिए वो जानलेवा है, 85% के लिए वो जानलेवा नहीं है। सबसे पहली चीज़ तो आप ये समझिए। तो इस चीज़ का डर आप निकाल दीजिए, अगर आपको कोरोना हुआ तो आपको जान का खतरा है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। 100 में से केवल 15 लोगों को ही ये प्रॉब्लम है, और वो भी 15 लोग अगर अपना प्रिकॉशन करेंगे और ध्यान देंगे तो वो भी इसकी चपेट में आने से बच जाएंगे। तो अभी हम फीवर की बात कर रहे हैं, तो फीवर के लिए शुरू के तीन दिन, शुरू के तीन दिन तक जब बुखार नहीं होता तो फिर हम जांच कराते हैं। अक्सर हम क्या देख रहे हैं कि जांच के अंदर लोगों के प्लेटलेट्स बहुत कम आ रही हैं। मुझे नहीं पता कि बाकी लोग जांच करा रहे हैं कि नहीं करा रहे हैं प्लेटलेट्स की, परंतु प्लेटलेट्स लोगों की बहुत कम आ रही हैं। जब प्लेटलेट कम आ रही हैं तो हम साथ में मल्टीविटामिन ऐड कर सकते हैं, जैसे विटामिन सी, सीलिन या लिमसी 500 सौ एम जी सुबह दोपहर शाम और रात अगर ज़रूरत पड़ती है तो। खाने में हम आ, आ, चावल, आपका चीनी और आपका गेहूं, ये बिल्कुल हम बंद कर देते हैं। इसके बंद करने से क्या होता है कि पेशेंट की रिकवरी बहुत फास्ट होती है, शरीर को हील होने का टाइम मिल जाता है। अगर आप बिल्कुल लो कार्ब लेंगे, यानी कि आप कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत कम शरीर के अंदर लेंगे, शुगर की मात्रा बहुत कम शरीर के अंदर लेंगे, आपकी हीलिंग की पावर बहुत फास्ट होगी, आपका शरीर बहुत जल्दी हील करेगा। हमने ये चीज़ देखी है। फॉर एग्जाम्पल, हमने पेशेंट को दवाई दी, ये सभी दवाई चल रही है, चूर्ण चल रहा है, लीवर का टॉनिक चल रहा है और ज़रूरत पड़ने पर पैरासीटामोल प्लस डाइक्लोफेनाक चल रही है, ठीक है। तीन तक तीन दिन तक पेशेंट काफ़ी अच्छा काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स किया। अगर उसने चौथे दिन मान लीजिए रोटी खाई है तो उसको सर में दर्द होना स्टार्ट हो गया, तो हम उसको कहते हैं कि आपने रोटी खाई होगी इसलिए आपको सर में दर्द हुआ, तो ऐसा काम नहीं करना है। तो आप ये अन्न छोड़ दीजिए, आपको देखना आपकी रिकवरी कितनी फास्ट होगी। अन्न नहीं खाएंगे तो आप क्या खाएंगे? अन्न में क्या नहीं खाना है आपने? नमकीन नहीं खाना है, बिस्किट नहीं खाना है, मैदा नहीं खाना है, गेहूं नहीं खाना है, चावल नहीं खाना है, ठीक है, दही नहीं खाना है क्योंकि वो तो गले के लिए वैसे ही ख़राब है। तो ये सभी चीज़ें नहीं खानी, और नॉनवेज तो बिल्कुल भी नहीं खाना है अगर आप खाते हो तो, नशा नहीं करना अगर आप करते हैं तो, ये सभी चीज़ें रोक देनी है। खाने में क्या चीज़ हमें लेनी है? खाने में कोशिश करिए कि अपना नब्बे प्रतिशत खाना आप लिक्विड रखिए, यानी कि जूस आप पीजिए। आप जूस अगर अवेलेबल नहीं हो पाते हैं इस समय पर, लॉकडाउन का समय चल रहा है, तो आप घर में दाल का सूप बना के आप पी सकते हैं, दाल आप पी सकते हैं, पानी ज़्यादा से ज़्यादा आप पीजिए, ठीक है। तो लिक्विड में आप डाइट आप पी लीजिए, तो रिकवरी आपकी बहुत फास्ट होगी, बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कि यहाँ पे आपने क्या करना है। तो मैं फिर से एक बार इसको रिवाइंड कर देता हूँ। सबसे पहले महासुदर्शन चूर्ण डाबर कंपनी के, किसी भी कंपनी का आपको मिलता है, आप ले आइए। एक लीवर का टॉनिक ले आइए। हाँ, ज़रूरी चीज़ अगर खांसी है तो खांसी के लिए भी एक टॉनिक ले आइए, कोई भी आयुर्वेदिक या होम्योपैथिक सिरप चल जाएगा, ठीक है। या फिर अगर ये दोनों अवेलेबल नहीं होते तो कोई भी बलगम को निकालने वाला सिरप, जो कि बलगम को निकालते हो, बड़ी मेडिकल पर आराम से मिल जाएगा। तो बलगम को निकालने वाला कोई भी सिरप आप ले आइए। मैं नाम यहाँ पर रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि अलग अलग स्टेट में अलग अलग तरह के सिरप मिलते हैं, लेकिन सिरप बलगम निकालने निकालने वाला होना चाहिए, ओके।
तो आप ये कीजिए। अब तीन दिन बाद जब बुखार नहीं उतरता है, ये सारी चीज़ें करने के बाद में, तो आप जांच कराइए, प्लेटलेट आप ज़रूर कराइए, ठीक है। प्लेटलेट गिरने पर सभी लोग जानते हैं कि कीवी खानी होती है और बकरी का दूध पीना होता है, परंतु अगर किसी को ज़रूरत नहीं है, मान लीजिए अगर प्लेटलेट आपके साठ हज़ार भी हैं, यहाँ तक कि मैंने पचपन हज़ार पे भी विदाउट एनी ड्रिप पेशेंट को रिकवर किया है। ड्रिप में खैर तो नहीं लगाता हूँ पेशेंट को, मैं यहाँ से रेफ़र कर देता हूँ ड्रिप लगवाने के लिए, परंतु मैंने पचपन हज़ार पर भी पेशेंट को रिकवर किया है बिना ड्रिप के, विदाउट एनी ड्रिप। तो बड़ी इजीली उसका प्लेटलेट काउंट बढ़ जाता है। तो आपने क्या करना है कि आपने विटामिन बढ़ा लेना, विटामिन सी लिमसी आपने दिन में चार बार लेना। अगर आपको लेट नाइट तक जागने की आदत है, इसको आप दिन में पाँच या छः बार भी इसको ले सकते हैं। गैस अगर आपको बनती है तो ऐसे लोग एक सौ पचास एम जी भी आप इसमें ले सकते हैं। तो ये थी आपकी ज़रूरी चीज़ें, ठीक है। अब हम बात करते हैं सात दिन बाद। हाँ, सात दिन से पहले अगर आपको खांसी हो रही है तो कोई भी आप खांसी का सिरप लेके चल सकते हैं। इन सात दिन में आपने ताज़ी हवा में घूमना है, सुबह भी एक घंटा, शाम को भी एक घंटा, एक्सरसाइज करनी है थोड़ी बहुत, सांस की तो एक्सरसाइज आप ज़रूर कीजिए, और जीभ निकाल के तो आपने एक्सरसाइज ज़रूर करनी है इस तरह से, <laughs> इस तरीके से। अब सात दिन बाद अब फाइनली क्या होता है कि अब मान लीजिए अब हुआ कोरोना पॉजिटिव। कोरोना पॉजिटिव में सात दिन के बाद में जो वायरस होता है फेफड़ों पर वो अटैक करता है। अब आपने क्या करना है, मैंने पहले ही आपको बताया था कि सौ में से केवल पंद्रह पेशेंट के लिए जानलेवा है और पंद्रह पेशेंट को भी हम घटा के चल देंगे। कैसे क्या करना है आपको, अगर आपको लगता है कि आपको प्रॉब्लम हो रही है तो तुरंत आप स्टेरॉइड पर आ जाइए। स्टेरॉइड कौन कौन से स्टेरॉइड, दो तीन तरह के यहाँ पर जो फेम टॉप फेमस डॉक्टर्स हैं उन्होंने टेस्ट किया है इसको। और एक्चुअल में क्या है कि जब आ, आ, पिछले साल भी जब कोरोना वायरस के जो पेशेंट थे जब वो डेड हो गए थे और जब उनको पोस्टमार्टम जब किया गया तो पोस्टमार्टम में ये पाया कि फेफड़ों के अंदर पस था, फेफड़ों के अंदर आ, जो ब्लड की क्लोटिंग्स बहुत ज़्यादा जमी हुई थी, यानी कि फेफड़ा बिल्कुल सॉलिड हो गया था। तो कैसे वो सॉलिड हुआ? क्योंकि वहाँ पे जो खून का ब्लड के क्लोटिंग हुए वहाँ पे और वो रक्त के बड़े बड़े थक्कों के अंदर जम गए, जो कि जिसकी वजह से आजकल लोगों की डेथ हो रही है। क्यों डेथ हो रही है? निमोनिया हो रहा है, ब्लड की बड़ी बड़ी क्लोटिंग हो रही है, जिसकी वजह से लोगों को सांस में प्रॉब्लम हो जाती है। सांस की प्रॉब्लम क्यों हो रही है? क्योंकि लोगों को निमोनिया हो जाता है, फेफड़ों में सूजन है और ब्लड की क्लोटिंग फेफड़ों में हो रही है, इसलिए ये डेथ रेट भी पहुंच जाता है। लेकिन हमने ये चीज़ देखी है कि लोग पचासी प्रतिशत फेफड़े खत्म होने के बाद भी अपने आप को रिकवर कर ले रहे हैं। तो ये ऐसी ऐसी न्यूज़ आप लोगों को पहुंचानी चाहिए, ठीक है। कमियां हर जगह होती हैं, हर एक सिक्के को दो पहलू होते हैं। अब आपने देखना है कि आपने सिक्के को कौन सा पहलू देखना है, वो पहलू जो आपको डिप्रेशन दे रहा है या वो पहलू जो आपकी खुशी दे रहा है, एक होप दे रहा है। और आप समझदार हैं कि आप वही पहलू देखना पसंद करेंगे जो कि आपको होप दे, ना कि आपको डराए, ठीक है। तो आपने वो सभी चीज़ें देखनी है जो कि पॉजिटिव हों। एक्सरसाइज करना मत भूलिए, डाइट में वही वही लेते रहिए जो मैंने अभी आपको बताया।
आगे आपने स्टेरॉइड पर आ जाना है। स्टेरॉइड अपने डॉक्टर की सलाह से आप ज़रूर लीजिए, जैसे डेक्सामेथासोन हो गया, ठीक है, और मिथाइल प्रेडनिसोलोन हो गया, इस तरह के स्टेरॉइड जरूर लीजिए। इस तरह के स्टेरॉइड क्या करेंगे, क्या काम करेंगे, सबसे ज़्यादा ये जो दवाई अभी चली थी रेमडेसिविर, तो ये इससे भी ज़्यादा इफेक्टिव हमारे स्टेरॉइड हो रहे हैं और रेमडेसिविर किसी को भी कोई इफेक्ट नहीं कर रही है। प्लाज्मा थेरेपी WHO ने मना कर दिया कि सेकेंड वेव में प्लाज्मा थेरेपी यूज़फुल नहीं है, तो प्लाज्मा थेरेपी भी कोई वर्क नहीं कर रही है। तो इसमें बिना टाइम गवाए, बिना पैसा गवाए आपने ये सभी चीज़ें करनी। स्टेरॉइड पे पेशेंट को ले आना छठे सातवें दिन। स्टेरॉइड में डेक्सामेथासोन हो गया, मिथाइल प्रेडनिसोलोन हो गया। डेक्सामेथासोन आपके ऑक्सीजन का सैचुरेशन रेट बढ़ा देगा, दूसरी चीज़ आपके फेफड़े में सूजन नहीं आने देगा। मिथाइल प्रेडनिसोलोन जो आपके रक्त को पतला करेगा, शरीर के अंदर थक्के नहीं जमने देगा। तो जो डेथ रेट अभी चल रहा है सौ में से पंद्रह लोग, तो वो घट के सौ में से एक या दो लोग आ जाएगा। सौ में से एक या दो लोग वो भी कैसे, जो लापरवाही कर रहे हैं या साथ में किसी बीमारी से पीड़ित है, जैसे शुगर हो गया, ब्लड प्रेशर हो गया, या हार्ट के जिनकी बीमारी हो गई, या अस्थमा की उनको पहले ही प्रॉब्लम रही हो, या फिर वो नौबत भी नहीं आएगी, ठीक है। अब साथ में इसके साथ भी आपने यही डाइट फॉलो करनी है जल्दी ही होने के लिए। खाना बिल्कुल नहीं खाना है आपको। डाइट में 90% आपने वो रखना है। जो मैंने 21 दिन की डाइट का वीडियो मैंने अपलोड किया था, 21 दिन के डाइट का आप उसको देख सकते हैं, आपने वो फॉलो करनी है। एक्चुअल में क्या था कि जब स्टार्टिंग में जब टाइफाइड हुआ था तो टाइफाइड में काफ़ी ज़्यादा लोग हताहत होते थे, काफ़ी ज़्यादा लोग मरते थे। तो जो हमारे पूर्वजों ने टाइफाइड को इस तरह से हराया कि उन्होंने खाना खाना छोड़ दिया इक्कीस दिन तक। अब पेट के अंदर कुछ नहीं जाएगा तो टाइफाइड का जो बैक्टीरिया वायरस है वो पनप नहीं सकता, बैक्टीरिया जो पनप नहीं सकता टाइफाइड का बैक्टीरिया। टाइफाइड के बैक्टीरिया को चाहिए कार्ब, कार्बोहाइड्रेट पनपने के लिए, खट्टी चीज़ें पनपने के लिए। अब वो डलनी ही पेट के अंदर बंद हो गई तो फिर वो कैसे पनपेगा, वो अपना मर जाता था। साथ में मुनक्का खूब करा लिया। तो इसी तरीके से ये पाया गया है कि जो लोग अन्न नहीं खा रहे हैं वो लोग बहुत फास्ट रिकवर कर रहे हैं। हमने ये चीज़ देखी है, अपने खुद में पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि जो लोग अन्न खा रहे हैं मना करने के बाद भी वो लोग काफ़ी देर से रिकवर कर रहे हैं, परंतु जो लोग अन्न छोड़ दे रहे हैं वो केवल एक या दो दिन में ही रिकवर कर रहे हैं और 24 घंटे के अंदर बहुत अच्छा रिकवर वो कर जाते हैं, ठीक है। और साथ में यही चलती है, महासुदर्शन चूर्ण चल रही है, ज़रूरत के हिसाब से पैरासीटामोल डाइक्लोफेनिक चल रही है, मल्टीविटामिन जरूर चल रही है। मल्टीविटामिन आपको बहुत महंगे खरीदने की जरूरत नहीं है। मल्टीविटामिन में जैसे बीकासूल हो गया, बीकासूल जेड हो गया, या बीकासूल नहीं मिल रहा तो सुप्राडीन हो गया, ये बहुत ही सस्ते और अच्छे मल्टीविटामिन है, इनको आप खरीद लीजिए और इनको आप खाइए, ओके। और सुदर्शन चूर्ण भी ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, एक सौ सोलह रुपये का प्रिंट रेट है और आप अगर आप लेके आएंगे हद से हद एक सौ दस या सौ रुपये की आपको मिल जाएगा, तो आप लीजिए। और एक सुदर्शन चूर्ण घर में तीन लोगों के लिए बहुत है, यानी कि अगर तीन लोग इसको खाएंगे तो सात दिन बड़े आराम से चल जाएगा। छोटे बच्चों के लिए इसमें टैबलेट फॉर्म में भी आता है, तो टैबलेट फॉर्म में इसको बच्चों को दे सकते हैं। चूर्ण बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है, ओके।
तो ये बहुत ही इजी है इसको ख़त्म करना, बिल्कुल भी परेशान आप ना हो। अगर किसी को ऑक्सीजन की प्रॉब्लम हो रही है तो प्रोनिंग पोजीशन, उल्टा लेट जाना है और फेफड़ों के नीचे तकिया लगाना है। ये ऑफिशियल ही ऑफिशियल अनाउंस हो चुकी है डब्ल्यू एच ओ से, और इसका बहुत बड़ा इफेक्ट जिनको ऑक्सीजन सैचुरेशन प्रॉब्लम हो रही है उनके लिए बहुत अच्छा पड़ रहा है। <clears throat> केवल और केवल सौ में से दो, तीन या पाँच पेशेंट को ही हॉस्पिटलाइज करने की ज़रूरत पड़ेगी, केवल पाँच पेशेंट को, ज़्यादा को नहीं पड़ेगी। तो इस चीज़ का आप खास ख्याल रखें कि आप ज़्यादा पैनिक ना हो, इसको बहुत ईजी है ख़त्म करना। ओके, तो ज़्यादा परेशान ना हो इस चीज़ के लिए। अच्छी अच्छी नॉलेज फैलाइए, अच्छे अच्छे वीडियोस को आप शेयर कीजिए। ओके, कहीं भी कोई भी नेगेटिव वीडियो को आप शेयर मत कीजिए। एक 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 सकारात्मक सोच आप बना के चलिए। अगर अब मैं अभी पीछे जब मैं मार्केट में गया था तो मैंने देखा कि सभी लोगों के मन के अंदर एक उदासी, एक मनहूसियत सी मार्केट के अंदर छाई हुई। तो ऐसा काम मत कीजिए, क्योंकि ये एक नेगेटिव एनवायरनमेंट को यहाँ पर क्रिएट कर रही है। ओके, तो हमेशा पॉजिटिव चीज़ों को फैलाइए। अभी आप ये दे, अभी आप ये देखिए ना कि रिकवर होने वालों के रेट कितना है। सौ में से कम से कम पिचासी लोग तो रिकवर हो रहे हैं, पंद्रह भी नहीं हो रहे हैं। तो बट हमारा जो मीडिया है, हम लोग जो है फोकस केवल पंद्रह पे कर रहे हैं, हम पिचासी लोगों पर फोकस नहीं कर रहे हैं, हम केवल पंद्रह लोगों लोगों के ऊपर फोकस कर रहे हैं। ठीक है, अब जैसे आप सड़क पे जा रहे हैं और आपने 400 किलोमीटर की यात्रा तय करनी है, 400 किलोमीटर में आपको फॉर एग्जांपल चार एक्सीडेंट देखने को मिले हैं, तो क्या आप गाड़ी चलाना इसलिए छोड़ दोगे या फिर यात्रा आप इसलिए अपनी कैंसिल कर दोगे क्योंकि आपने चार लोगों के एक्सीडेंट देख लिए? वो जो चार हज़ार गाड़ी आपके सामने सुरक्षित निकली हैं, क्या आप उनको नहीं देखोगे? केवल आप उनको देखोगे कि जो चार लोग जिनका एक्सीडेंट हुआ है? नहीं ना, ऐसा तो नहीं करते हो ना आप। या गाड़ी चलाना तो छोड़ नहीं छोड़ देते हो किसी एक्सीडेंट देख के? नहीं। तो फिर इसमें भी आप ऐसा मत कीजिए, इसमें जो पॉजिटिव, जो सकारात्मक न्यूज़ है वो फैलाइए। मुझे लगता है कि मैंने यहाँ पे बहुत ज़रूरी सभी पॉइंट्स ले लिए हैं। अगर कोई पॉइंट छूटता है तो मैं आगे आपके लिए वीडियो लेके आऊँगा। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो समझ में आई होगी। तो मैं फिर से एक बार रिकैप कर देता हूँ आपको जो मेडिसिन के नाम है। महासुदर्शन चूर्ण, कोई भी लीवर का टॉनिक आयुर्वेदिक या होम्योपैथी, कोई भी खांसी का टॉनिक आयुर्वेदिक या होम्योपैथी, आपका डाइक्लोफेनिक प्लस पैरासीटामोल, ये सभी चीज़ें आपके लिए बहुत हैं। स्टेरॉइड छठे सातवें दिन अगर ज़रूरत पड़ रही है तो, और एंटीबायोटिक की ज़रूरत तो बाद में ही पड़ती है। देखिए, ये है वायरस, ओके, और दवाई हम दे रहे हैं बैक्टीरिया की, तो वायरस के ऊपर बैक्टीरिया की दवाई कैसे काम करेगी, सोचने वाली बात है। तो इसमें स्टेरॉइड सबसे ज़्यादा हेल्पफुल लोगों के लिए हो रहे हैं। हम हमेशा मना करते हैं कि स्टेरॉइड गलत चीज़ है, स्टेरॉइड नहीं लेना चाहिए, परंतु स्टेरॉइड अगर सही यूज़ किया जाए तो फिर वो गलत नहीं है। एक चीज़ होता है यूज़ करना, एक होता है मिसयूज़ करना और एक होता है अब्यूज़ करना। लोगों की डेथ का कारण आजकल ये भी हो रहा है कि लोग मेडिसिन को अब्यूज़ कर रहे हैं। अगर हल्का सा भी खांसी भी उनको उनको हो रही है तो पूरा का पूरा प्रेस्क्रिप्शन वो ले रहे हैं जो कि एक कोरोना पेशेंट को दिया जा दिया जा रहा था पहले। तो ये तो पॉइजन क्रिएट करेगा ना शरीर के अंदर, इससे आपको हार्ट अटैक भी हो सकता है, लीवर फेल भी हो सकता है, किडनी फेल भी आपका हो सकता है अगर आपके अंदर उतनी कैपेसिटी नहीं है तो। होना ये चाहिए था कि आ, आ, जो मेडिकल पर जो फार्मेस फार्मेसी में जो दवाई जो आ, लोगों जो देते हैं उनको होना ये चाहिए था कि आपके पास में डॉक्टर का प्रेस्क्रिप्शन लेटर होना चाहिए था और उसके बेस पर आपको दवाई देनी चाहिए थी। तो उससे मेडिसिन आउट भी नहीं होती, मेडिसिन स्टॉक आउट भी नहीं होती। पैरासीटा पैरासीटामोल तक मार्केट के अंदर से गायब हो गई थी कुछ दिनों पहले, या शायद अब भी कहीं जगह से हो। तो ये वाला काम मत कीजिए, ठीक है। और होना भी ऐसे चाहिए था। कहीं ना कहीं हमारी भी विफलता ये रही है, सरकार की विफलता रही है कि कमांड नहीं किया। अब कई सारी जो ज़रूरी मेडिसिन है वो स्टॉक आउट हो गई हैं और जिन लोगों को कुछ प्रॉब्लम नहीं है वो भी घर में लेके बैठे हुए हैं। होना यही चाहिए था कि प्रेस्क्रिप्शन होना चाहिए था और मेडिकल वाला तब मेडिसिन को प्रेस्क्राइब करे, मेडिसिन को दे। तो इस तरह से किसी को भी कोई भी समस्या नहीं आती। ऑक्सीजन के लिए जो इतनी मारे मारे हो रही है, पहले ही आ, सभी चीज़ों के लिए सचेत कर देना चाहिए था कि इस तरह की प्रॉब्लम अगर आए तो आपने ये करना है, तो उस ऑक्सीजन के लिए भी इतनी मारामारी नहीं होती है, ठीक है। तो बिल्कुल भी आप घबराएं ना, ठीक है, परेशान आप ना हो। और आपको क्वेश्चन अगर पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में आ जाइए। मैं स्पेशली इस वीडियो के नीचे जितने भी लोग आप कमेंट करेंगे मैं सभी के कमेंट रीड करके आपके मैं ज़रूर आंसर करूँगा और इसकी मैं आगे ज़रूर वीडियो बनाऊँगा डिटेल में, काफ़ी डिटेल में। ओके, परमात्मा सभी का भला करे।